विटामिन ए की कमी होने का मुख कारण है कि खानपान में पूर्ती ना होना विटामिन A का विटामिन A हम ज्यादा तर सबजियां या फल के द्वारा हमारे शरीर में अंदर आ जाता है लेकिन जो छोटे बच्चे हैं उनको सही मात्रा में ये पूर्शन तत ना मिलने के वज़े से विटामिन A की समस्या सामने आती है सबसे जो पहला लप्षण होता है जो मावप को नूटिस करना चाहिए वो होता है रात को कम दिया इसको बोलते है और दूसरा होता है कि आखों के सामने ड्राइनेस आ जाता है आखों की जो पुतली होती है उसमें अलसर की पर परिशानी हो सकती है ये सारी परिशानी आ सकती है विटामिन A की कमी मोने के वज़े से कि चा है जो हम वैक्सिनेशन के प्रोग्राम के तहर्त आता है वह समय जो मैने पर बच्चे के लिए to बच्छे के के लिए पचास अजार तक का दिए जाता है जुसारा ऴज़ दिया परफपन में जो पीला करण नारंगी करण के जो फल होते हैं, गाजर हो गया, सेव हो गया, यह सारी चीजें भरा पालक हो गया, जिब्टे भी रंगे जो फल और सबजिया आते हैं, हमको बच्चों को वो खिलानी है जिसमें बीटा के अरिटिंग पाया जाता है, इससे जो हम विटामिन A की कमी होती है वो दूर होती है। सबसे पहला तो बच्चों को रात को कम दिखने का परेशानी है। इसको हम बोलते है रताउन हिया। दूसरा होता है आखों में जुरियां पढ़ना। तीसरा होता है पुतली में अलसर होना या पुतली में घाव हो जाना। चौथा होता है कि पूरी आखों में रॉष्णी कम हो जाती है बच्चों की। उनकी पूरी रॉष्णी जा सकती है विटामिन A की कमी से। तो पताव क्या इसको दिवाब जी है ना जीए है। सबसे पहले तो उनको आख के डॉक्टर जो ऑप्थाल्मोलोजिस्ट होते हैं उनके पास सबसे पहले आना चाहिए। उनसे हम प्राइमरी इलाज हम उनका शुरू कर देते हैं।